वेलकम टू मैं चैनल रिल फैक्ट्स तो दोस्तो आज हम बात करने मानें ड्रेग मी टू हेल मूवी के बारे में जो दो अजार नो मैंने डीस हुई ती लेकिन उससे पहले अगर आपने इससे पहले वाले वीडियो ने देखी जिसमें मैंने आपको वांटीड 2008 मूवी के बार है अजार वन मूवी है मूवी के बजट के बारे हम बात करें तो इस मूवी का बजट तीस मिलियन डॉलर्स था और इसने बॉक्स ऑफिस पर 90 मिलियन डॉलर्स का बिजनस किए दोस्तो इस मूवी की कास्ट के बारे हम बात करें तो एलीसन लोमन क्रिस्टिन प्राम के रोल में नजर आती है जस्टीन लोंग जो के कले डाल्टन के रोल में नजर आती है और लेनर ओवर जो के मिस्स गैसन के रोल में नजर आती है दोसों मूवी के स्टोरी के बारह हुबाद करना है मुवी में एक लड़की है। जिसका नाम है क्रिश्टिन वह एक मैं मैंक भॉक्वी कि अधिये बेण रूती है जिसका नाम मिजस गैसन हैованू हो scorbye ज भाए हम फ्रून होपाथ वॉलिविड और मुवी जाता है जिससे ओडियन्स का आदा इंटर्स तो वैसे चला जाता है बाकि अगर मुवी की स्टोरी अच्छी हुई तो ठीक बनना ओडियन्स को घंटा परकनी पड़ता है क्या हो रहा है अच्छी मुवी बनी है जैसे कि वी राना एंटी ट्वेंटी बंदरवजर ऐसी मुवी इन्होंने कम बजट के साथ भी बहुत अच्छा बॉक्स ऑफिस क्लेक्शन किया था चलिए अब बात करते हैं मूवी के कुछ आउसम प्रैट्स के बारे में इस मुवी के डाइरेक्टिर ने इस पूरी मुवी के स्क्रेट अलीसन लोमन को फोन पर बताई थी और उने इस मुवी को करने के लिए मना लिया था अब एक इंटर्वी के दोरन बताया है कि इस मूवी की सूटिंग बहुत हाड होती थी इसलिए उन्हें सोने से पहले एक टकीलर शॉट लेना पड़ता था इस मूवी में पहले क्रिश्टिं के रोल के लिए एलन पेज को कास्ट के गया था लेकिन इसक्रीन एक्टर्स गली टो स्ट्राइक की वज़े से ऐलीस और लोमन को इस रोल के लिए कास्ट के गया है एक इंटर्वी को दौरान अली सुलोमन ने बताया है कि कवर वाले सीन को करने के लिए उन्हें पूरे दूग अफते लगे उन पर रोज थंडा पानी और कीचर फेका जाता था ये एक बूनस फैक्ट है मूवी के स्क्रिप्ट 1912 में आर्मी ऑफ डाकनेस मूवी के बार लिखी जानी थी लेकिन स्पाइडर मैं सीरी सुरू होने के वज़े से इस को बीच में ही रोग दिया गया था जो तो अब बात कर लेते हैं इस मूवी की रेटिंग्स के बारे में तो दोस्तो इस मूवी को 6.5 आफ टो 10 आइंवीडी रेटिंग में लिए साती रोटन टेमेटोस से इसको 92% फ्रेश पताया आज की वीडियो यहीं तक थी वीडियो देखके खुसी हुए यह मज़ा आया तो वीडियो को लाइक कर दीजा साती चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए और हमें कमेंट करके बत झाल